समस्कार आप देख रहे हैं बॉलिवड की इस्ट्री और मैं हूँ आपके साथ एकताओं में लेकर आए हूँ बॉलिवड की कुछ लेटिस्ट अब्डेट नेशनल क्रस कही जाने वाली रुश्मिका मंदाना आए दिन सुर्ख्यू में बनी रहती है एक्टरस अपने परसनल लाइफ को लेकर आए दिन लाइम लाइट भी बटोरती रहती है वही लंबे वक्त से एक्टरस का नाम साउथ सुपरस्टार विजर देव कोंडा के साथ जोड़ा जा रहा है बता देए कि दोनों की मुलाकात फिल्म गीता गोविंदम के सिट पर हुई थी यही से दोनों की दोस्ती की शुरुवात हुई थी और ये दोस्ती फिर लोगों की नजर में आ गई वही अब इन दोनों का रुष्टा दोस्ती से कहीं जादा भी हो गया है और इस बात को खुद रश्मिका ने भी स्विकार कर दी है दरसल कीता गोविंदम फिल्म से फेमस हुई दोनों की जोडी को लोग आज भी हीरो प्यार देते हैं लेकिन लोग कही न कहीं ये भी जानना चाहते हैं कि इन दोनों की बीच का रिश्ता कैसा है तो अब इस सवाल का जवाब खुद रश्मिका नहीं दे दिया है जो है एक्ट्रिस ने एक इंटरव्यू के दोरान बताया कि वर रक्षित सटी के साथ अपने रिस्तों को खतम होनी का दर जहेल रही थी तब देवकोंडा ने उनका बहुत साथ दिया था रश्मिका ने कहा कि उस मुश्किल वक्त में विज़देवकोंडा ने उनकी काफी अच्छी सी देखभाल की और उन्हें एक कमफर्ट जून भी दिया साथ ही रश्मिका ने इस बात को भी स्विकार किया कि विज़देवकोंडा की मदद की बाद ही उन्हीं एहसास हुआ कि यह सबसे परे भी एक दुनिया है जो उन्हें गले लगाने का इंतिजार कर रही है वहीं विजे को लेकर रश्मिका का कहना है कि वो एक सिंपल सक्स हैं जो अपनी दुनिया में खुस रहते हैं रश्मिका का कहना है कि गीता गोविंदम के दौरान हम सिर्फ दोस्त थे लेकिन एक ऐसी चिंगारी थी जिसे हम नजर अंदार नहीं कर सकते थे वहीर रश्मिका ने ये भी बताया था कि एक बार मैंने विज़र से अपने प्यार का जहार भी किया था लेकिन उस वक्त वो थोड़ा झिजक रहे थे लेकिन रश्मिका ने ये भी कहा कि मुझे पदा था कि विज़र के मन में भी मेरे लिए एक soft corner है तब उन्होंने इस्विकार कर लिया था कि जिस तरह से हमारा प्यार पनपा है उससे हम खुश हैं। यह हमें कमेंट बॉक्स में जुरूर बताइएगा। वाल अभी के इस रिपोर्ट में बस इतना ही। मैं एकतात्री पार्टी पुशाब के इसरे दिल्ली से। अगर आप मारे वीडियो फेस्बूप पर देखनें तमार पेज को लाइक जरूर करें। और अगर आप मारे YouTube पर देखनें तुम्हारा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।